उमर और अफचाल अंसारी के सारे दावे फिल जहर से मुक्तार की मौत का सामने आ गया सच मुक्तार अंसारी की मौत के बाद उनके परिजनों ने कई गंभीर आरोप लगाये थे भाय अफचाल अंसारी का आरोप था कि मुक्तार की मौत जहर दिये जाने से हुई है हाला कि विस्रा जाच रिपोर्ट में जहर की पुष्टी नहीं हुई है इस रिपोर्ट को न्याई जाच टीम को सौपा गया है बहुबली मुकतार अंसारी की मौत के मामने में विस्रा जाच रिपोर्ट सामय आ गई है विस्रा जाच रिपोर्ट में जहर की पुष्टी नहीं हुई है इस रिपोर्ट को न्याई जाच टीम को सौपा गया है 27.00 अप्चाल उनसारी ने मुक्तार को जहर देकर मारने का आरोप लगाया था मुकतार की पोस्टमाटम रिपोर्ट में भी जहर से मौत की बात नहीं कही गई थी आरोपों को देखते हुए मुकतार की मौत की प्रशासनिक और न्याईक जाच शुरू की थी जिसके बाद विसरा को जाच के लिए लखनू के फॉरेंसिक लैब भी जा था विसरा जाच रिपोर्ट मिलने के बाद न्याईक जाच टीम पूरी रिपोर्ट तेयार कर उसे उच्छा अफसरों को सौन पेगी इससे पहले पोस्टमाटम रिपोर्ट में मुकतार अंसारी की मौत की पुष्टी हौट अटेक से हुई थी वो बांधा जेल में बंद थे, तबीयत बिगरने पर उनकी 28 मार्च को मौत हुगई थी मुकतार के परिजनों ने उनकी मौत को हत्या बताते हुए जहां दिये जाने का आरोप लगाया था 28 मार्च को बांधा जेल में मुकतार अंसारी की मौत हुई थी 30 मार्च को मुक्तार अंसारी की शव को गाजीपूर के मुहम्मदाबाद स्थितावास पर लाया गया था उनके जनाजी को कालीबाद स्थित कब्रिस्तान ले जाकर सुपुर्देखाग किया था मुक्तार को उनके माता-पिता के कब्र के पास दफनाया गया था जनाजी को मित्ती देने के लिए लोगों की भारी भी उमर परी थी इस लोरान गाजीपुर जिलादिकारी की सांसद अफजाल अंसारी से बहस हो गई थी अंतिन संसकार की प्रक्रिया में भारी पुलिस बलतेनाथ किया गया था सांसाद अफचाल अंसारी ने अपने भाई मुक्तार अंसारी की मौत को हत्या बताया था उन्होंने आरोप लगाया था कि मुक्तार को जेल में खाने में धीमा जहर मिला कर दिया जाता था परिजनों का भी आरोप था कि उन्हें जहर देकर मारा गया है आरोपों को गंभीरता से लेते हुए मुकतार की मौट की जाच प्रशासनिक और न्यायक स्तर पर शुरू की गई मुकतार की शब का विडियो ग्राफी के साथ पोस्त माटम कराया गया था पोस्त माटम रिपोर्ट में मौट का कारण हौट अटेक आया था मुकतार के विसरा को जाच के लिए लखनों फोरेंसिक लैब भीजा गया था विसरा जाच रिपोर्ट में भी जहर ना होने की पुष्टी हुई है इस मामने में अभी कोई भी अधिकारी का कोई बयान सामने नहीं आया है माफिया से नेता बने मुकतार अंसारी पर पैसक मुकद में दर्च थे वह पांच बार विधायक भी रहे मुकतार बांदा जेल में बंद थे उन्हें 28 मार्च को होट अटेक आया था जिसके बाद तबियत ज्यादा बिगण गई इलाज के दौरान मुकतार की मौत हो गई थी मुकतार अंसारी को अलग-अलग मामलों में दू बार उम्रकैद की सजा हुई थी वह 2005 से जेल में बंद थे और सजा काट रहे थे मुकतार पर बीजेपी नेता कृष्णानंद राय की हत्या के आरोप में भी 10 साल की सजा मिली थी